हेलो दोस्तों, jssc Pariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में झारखंड की सभ्यता और संस्कृति को डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखिए झारखंड की यदि सभ्यता को समझना है तो यहाँ के लोगों यानी कि यहाँ की जनजाति को समझना होगा, और यदि झारखंड की संस्कृति को समझना है तो यहाँ के लोक नृत्य, ठीक है, लोकगीत और लोकनाट्य इत्यादि को समझना होगा। ठीक है, हम लोग झारखंड उत्पाद सिपाही का जो झारखंड सामान्य ज्ञान का टॉपिक दिया हुआ है, हम लोग इसको दस वीडियो में समाप्त करने वाले हैं। ये उसी कड़ी में तीसरा नंबर का वीडियो है। तो चलिए फटाफट से हम लोग वीडियो आरंभ करते हैं। देखिए, सबसे पहले है झारखंड की जनजातियाँ। इसमें पहला पॉइंट है कि झारखंड में कुल मान्य अनुसूचित जनजातियाँ जो हैं वो कितने हैं? बत्तीस हैं। झारखंड में चौबीस जनजातियाँ प्रमुख जनजातियाँ की श्रेणी में आती है, जबकि जो आठ जनजातियाँ हैं, जैसे कि यहाँ पास दिया गया है बिरहोर, कोरवा, असुर, परहिया, बिरजिया, सौरिया पहाड़िया, माल पहाड़िया तथा सबर, ये सब आदिम जनजाति के श्रेणी में आते हैं। किस में आते हैं? आदिम जनजाति के श्रेणी में आते हैं। ठीक है, कौन कौन है? बिरहोर, कोरवा, असुर, परहिया, बिरजिया, सौरिया पहाड़िया, माल पहाड़िया और सबर, ये सब आदिम जनजाति के श्रेणी में आते हैं। ठीक है, झारखंड की अधिकांश जनजातियां प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड प्रजाति की है। झारखंड की जो अधिकांश जनजाति है वो क्या कैसी है? प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड प्रजाति की है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार झारखंड में अनुसूचित जनजातियां की कुल संख्या छियासी लाख पैंतालीस हज़ार बयालीस है। कितना है? छियासी लाख पैंतालीस हज़ार बयालीस। आगे है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार झारखंड की कुल आबादी में जनजातीय आबादी जो है वो छब्बीस दशमलव दो प्रतिशत है। छब्बीस दशमलव दो प्रतिशत क्या है? जनजातियों का आबादी है। झारखंड की कुल जनजातीय आबादी में से बानवे पॉइंट एट सिक्स प्रतिशत आबादी गांव में निवास करती है। ठीक है, यानी कि लगभग आठ परसेंट जनजाति शहर में निवास करते हैं, बाकी सब जनजाति गांव में निवास करती है। झारखंड की कुल जनजातीय आबादी का सात दशमलव एक चार प्रतिशत शहर में निवास करती है। आगे है भाषा के आधार पर झारखंड की जनजातियों को दो वर्गों में रखा गया है।
जनजातीय भाषाओं को आस्ट्रिक यानी कि मुंडा भाषा और द्रविडियन समूहों में बांटा गया है। अधिकांश जनजातीय भाषाएं आस्ट्रिक समूह की है। द्रविड़ भाषा वर्ग के अंतर्गत कुड़ुख और माल्तो भाषाएं आती है। आदिवासी शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है आदिकाल से रहने वाले लोग। झारखंड की जनजातियों को हट्टन ने आदिम जाति कहा है। क्या कहा है? आदिम जाति कहा है। वेंस ने झारखंड की जनजातियों के लिए वन्य जाति नाम का प्रयोग किया है। क्या नाम का? वन्य जाति नाम का प्रयोग किया है। आगे है इसके बाद कि झारखंड के खूंटी जिले में प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक जनजातीय आबादी रहती है। जनजातीय आबादी की प्रतिशतता की दृष्टि से सबसे कम आबादी वाला जो जिला है वह है कोडरमा। झारखंड का सर्वाधिक जनजातीय जनसंख्या वाला जिला है रांची। झारखंड का न्यूनतम जनजातीय जनसंख्या वाला जिला है कोडरमा। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की प्रमुख जनजातियों का अनुक्रम है संस्थाल, उरांव, मुंडा और हो। यानी कि सबसे ज़्यादा लोग जो हैं वो संस्थाल लोग हैं, फिर उरांव, फिर है मुंडा, फिर है हो। झारखंड की जनजातियों के मध्य पितृसत्तात्मक सामाजिक सत्ता है। कैसी है? पितृसत्तात्मक सामाजिक सत्ता है। जनजातीय समाज में संस्थागत रूप से धूमकुड़िया युवा गृह है। क्या है? घूमकुड़िया युवा गृह है। जनजातीय अर्थव्यवस्था का मूलाधार कृषि है। जनजातीय अर्थव्यवस्था का मूलाधार क्या है? कृषि है। भाषा की दृष्टि से मुंडा, हो तथा भूमिज जनजाति कोलरियन समूह में आते हैं। भाषा की दृष्टि से मुंडा, हो तथा भूमिज जनजाति जो है वो कोलरियन समूह में आते हैं। झारखंड की अधिकांश जनजातियां के मध्य गोत्र बहिर्विवाह विवाह की व्यवस्था है। झारखंड की प्रायः सभी जनजातियों की सामाजिक संरचना में गोत्र व्यवस्था की उपस्थिति रहती है। झारखंड की पहाड़िया जनजाति में गोत्र नहीं पाया जाता है। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की आदिम जातियों जनजातियों का सही अनुक्रम दिया गया है।
जैसे कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या है आदिम जनजातियों में सौरिया पहाड़िया का, उसके बाद माल पहाड़िया का, उसके बाद कोरवा, फिर परहिया। ठीक है, सबसे ज़्यादा कौन आदिम जनजाति का जनसंख्या है? सौरिया पहाड़िया का, और सबसे कम है परहिया का। झारखंड में सर्वाधिक बोली जाने वाली जनजातीय भाषा संस्थाली है। झारखंड की जनजातियां पूर्णतः बहिर्विवाही है। इस बहिर्विवाही का तात्पर्य है समान गोत्र में विवाह नहीं करते हैं। भारतीय पुरातत्व में असुर शब्द का प्रयोग झारखंड के रांची, गुमला तथा लोहरदगा जिलों में हुआ है। संविधान में अनुसूचित जनजातियों को 342 अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है। सिंगबोंगा संस्थाल उरांव मुंडा जनजाति का क्या है? मुख्य देवता है। आगे है प्रमुख समुदाय। ठीक है, प्रमुख जनजातीय समुदाय। देखिए, सबसे पहला है संस्थाल। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की जनजातियों में संस्थाल का पहला स्थान है। झारखंड में संस्थालों का मुख्य निवास स्थल है संस्थाल परगना। प्रजातीय दृष्टि से संस्थाल प्रोटो ऑस्ट्रोलेट श्रेणी में आते हैं। संस्थालों में बी रक्त समूह की अधिकता पाई जाती है। संस्थाल परंपरा के अनुसार झारखंड में प्रवेश करने के पूर्व ये खरवार कहलाते थे। क्या कहलाते थे? खरवार कहलाते थे। संस्थाल में बारह गोत्र पाए जाते हैं। संस्थाल समाज चार हडों यानी कि वर्णों में विभक्त है। संस्थाल जनजाति के चार जो वर्ण हैं वह हैं किस्कू हड, सोरेन हड, मुर्मू हड और मरोडी हड। ठीक है, यानी कि नाम में ये सब सोरेन लगाते हैं, मुर्मू लगाते हैं, किस्कू लगाते हैं, मरोडी लगाते हैं। ठीक है, संस्थाल जनजाति एक अंतर्विवाही जनजाति है। संस्थाल जनजाति में समगोत्रीय विवाह क्या है? वर्जित है। संस्थाल जनजाति में एक विवाह की प्रथा है। आगे है इसके बाद संस्थालों के बीच एकल एवं संयुक्त परिवार पाए जाते हैं। संस्थाल समाज में दो प्रकार की नातेदारी पाई जाती है। कितनी प्रकार की? दो प्रकार की। संस्थालों में दीक्षा संसार संस्कार को चाचो छठियार नाम से जाना जाता है। संस्थाल समाज में बाल विवाह की प्रथा नहीं है।
संथाल समाज में जीजा साली विवाह और देवर भौजाई विवाह की मान्यता है। विधवा विवाह की भी प्रचलित है। संथाल समाज में तलाक की प्रथा पाई जाती है। संथाल जनजाति में आठ प्रकार के विवाह प्रचलित हैं। संथाल में विवाह को बापला कहा जाता है। किरिंग बापला संथाल आदिवासी से संबंधित है। किरिंग बापला, किरिंग जवाई, इतुत, निर्बोलोक, टुनकी, दिलीप बापला, घर की जवाई एवं सांगा विवाह का प्रचलन संथाल जनजाति में है। संथाल जनजाति में सर्वाधिक किरिंग बापला विवाह प्रचलित है। संथाल जनजाति में किरिंग बापला विवाह अगुआ के माध्यम से तय किया जाता है। संथाल जनजाति में वर पक्ष की ओर से कन्या पक्ष को पून दिया जाता है। संथाल जनजाति में बारात के खाने पीने का खर्च वर पक्ष के द्वारा वहन किया जाता है। आगे है सांगा विवाह विधवा या परित्यक्त का विवाह होता है। संथालों में क्रय विवाह को सादाई बापला कहा जाता है। संथालों में विनिमय विवाह को गुलाइटी बापला के नाम से जाना जाता है। विधवा विवाह को संथाल जनजाति में सांगा बापला के नाम से जाना जाता है। सेवा विवाह को संथाल जनजाति में घरदी जवाई बापला के नाम से जाना जाता है। संथालों में हट विवाह को निबोरलोक बापला के नाम से जाना जाता है। इतुत विवाह प्रेम प्रसंग की फलस्वरूप होता है। इतुत विवाह माता पिता के स्वीकृति के बिना होता है। इतुत विवाह मांझी के माध्यम से जुर्माना चुकाकर होता है। संथाल में वर पक्ष की ओर से कन्या पक्ष को दिए जाने वाले वधु मूल्य को पूर्ण कहा जाता है। संथाल का सर्वोच्च देवता सिंगबोंगा है। संथालों का दूसरा सर्वप्रमुख देवता मरांग बुरु है। संथालों का मुख्य ग्राम देवता जाहेर एरा है। संथालों के जाहेर एरा देवता का निवास स्थल साल वृक्ष से घिरा यानी कि जाहेर थान होता है। संथाल समाज में ठाकुर जी की विश्व का विधाता माना जाता है। संथाल लोग देवी दुर्गा को जाहेर एरा नाम से पुकारते हैं। किस नाम से? जाहेर एरा नाम से पुकारते हैं।
संस्थालों का गृह देवता ओड़क बोंगा है। संस्थालों का कुल देवता आबगे बोंगा है। और संस्थाल गांव का धार्मिक प्रधान नायके होता है। क्या होता है? नायके होता है। सफा होड़ संप्रदाय का संबंध संस्थाल जनजाति से है। सनातन संस्थालों को बोंगा होड़ कहा जाता है। संस्थाल गांव का प्रधान मांझी होता है। संस्थाल गांव की पंचायतें मांझी थान में बैठती है। संस्थालों में युवाओं को नैतिक शिक्षा जोग मांझी देता है। बिटला संस्थाल समाज की सबसे कठोर सजा है। देखिए, बिटला संस्थाल समाज में सामाजिक बहिष्कार के समान होता है। बिटला सजा निषिद्ध यौन संबंध स्थापित होने पर अपराधियों को दी जाती है। संस्थालों के सारे पर्व कृषि या प्रकृति से संबंधित होते हैं। संस्थालों के त्योहारों का प्रारंभ आषाढ़ महीने से होता है। बाहा या बा, सोहराई, एरोक, सरहुल, माघमिस, हरिहारसिम, करम, बंदना संस्थालों के मुख्य पर्व हैं। सोहराई पर्व पौष में मनाया जाता है। सोहराई पर्व पाँच दिनों तक मनाया जाता है। संस्थालों का पूर्व त्योहार सोहराई फसल काटने के समय मनाया जाता है। एरोक पर्व आषाढ़ माह में मनाया जाता है। हरियार पर्व सावन माह में मनाया जाता है और बा पर्व जो होता है वो फागुन माह में मनाया जाता है। बाहा का शाब्दिक अर्थ होता है फूल। संस्थालों का बाहा या बा पर्व उरांव मुंडा के सरहुल के समान होता है। बाहा के पहले दिन का नाम उम है। माघ सिम पर्व माघ माह में मनाया जाता है। सावन में धान की खेती में हरियाली आ जाने पर हरियार सीम पर्व मनाया जाता है। संस्थालों में दस राग पाए जाते हैं। प्रत्येक संस्थाल गांव में एक पंचायत होती है। पंचायत का मुखिया मांझी कहलाता है और मांझी का सहायक जोग मांझी कहलाता है। ठीक है, मांझी की अनुपस्थिति में उस कार्य उसका कार्य जो प्राथमिकता के साथ संपादित करता है। संस्थाल गांव का संदेशवाहक गोड़ायत कहलाता है। परगना का प्रधान प्रगनायत कहलाता है। संस्थाल जनजाति के लोग संस्थाली भाषा बोलते हैं। संस्थाल जनजाति की लिपि है ओलचिकी लिपि। ओलचिकी लिपि का आविष्कार पंडित रघुनाथ मुर्मू ने 1941 ईस्वी में किया था। बानवे संविधान संशोधन 2003 के द्वारा संथाली भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया। संथालों की लोक कथाओं में अधिकतर पात्र पशु होते हैं। संथाल की हेम्ब्रम जनजाति का गोत्र चिन्ह पान पत्ता है। हांसा, जो हांदसा जनजाति का गोत्र चिन्ह है वो जंगली हंस है। सोरेन जनजाति का गोत्र चिन्ह पक्षी है। मरांडी का गोत्र चिन्ह माडरा घास है और बेसरा जनजाति का गोत्र चिन्ह बाज पक्षी है। बास्के गोत्र का गोत्र चिन्ह नाग सांप है। पोड़ैत पौडिया गोत्र का गोत्र चिन्ह कबूतर है। चोंडे गोत्र का गोत्र चिन्ह छिपकली है। संथाल महिलाओं का मांझी थान जाना निषिद्ध है। जादव पटिया चित्रकला शैली संथाल जनजाति की सर्वाधिक मशहूर लोक चित्रकला शैली है। जादव पटिया चित्रकली चित्रकला शैली संथालों की सामाजिक, धार्मिक रीति रिवाजों और मान्यताओं को उकेरती है। जादव पटिया शैली के चित्रकार को संथाली भाषा में जादो कहते हैं। आगे हैं उरांव जनजाति के बारे में। देखिए, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की जो दूसरी प्रमुख जनजाति है वो है उरांव जनजाति। उरांव जनजाति भाषा एवं प्रजाति दोनों दृष्टि से द्रविड़ जाति के हैं। उरांव जनजाति का मूल निवास है कोंकण। मूल निवास जो था वो पहले कोंकण था। उरांव का झारखंड में प्रवेश शेर शाह के शासनकाल में हुआ है। उरांव स्वयं को अपनी भाषा में कुड़ुख कहते हैं। कुड़ुख का शाब्दिक अर्थ होता है मनुष्य। उरांव का औसत कद होता है 162.1 सेंटीमीटर। उरांव में बी रक्त समूह की अधिकता पाई जाती है। शरत चंद्र रॉय ने 1915 ईस्वी में the Oraon of Chota Nagpur लिखकर उरांव जनजाति के बारे में विस्तृत जानकारी दी। उरांव का प्रिय जो पेय होता है वो हड़िया होता है। बंदर के मांस का प्रयोग पूरे उरांव समाज में निषेध है, ने नहीं करते हैं। उरांव जनजाति में त्योहारों के अवसर पर पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला वस्त्र को केरिया कहा जाता है। उरांव जनजाति के महिलाओं द्वारा पहने जाने वाला वस्त्र खनरिया कहलाता है। मरने पर सब गहने उतार लिए जाते हैं, पर गोदना दूसरी दुनिया तक साथ जाता है। यह कहावत उरांव जनजाति के बीच प्रचलित है। उरांव जनजाति कुड़ुख भाषा बोलती है। कुड़ुख भाषा का संबंध द्रविड़ भाषा परिवार से है। उरांव जनजाति के लोग सर्वाधिक दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में निवास करते हैं।
उरांव जनजाति के जो मुख्य पेशा है वह कृषि है। उरांव परिवार पितृवंशीय होता है। उरांव परिवार अधिकांशतः एकल होता है। उरांव जनजाति में उत्तराधिकार पितृवंशीय होता है। उरांव गांव का प्रधान मुखिया जो होता है वो महतो होता है। उरांव लोगों का धर्म प्रधान व पुजारी पाहन होता है। उरांव लोगों का मुख्य पूजा स्थल सरना नाम से जाना जाता है। उरांव लोगों के पूर्वजों की आत्मा शासन में निवास करती है। उरांव का अस्थि विसर्जन स्थल कुंदी कहलाता है। उरांव में अस्थियों के दफनाने के समारोह को हाड़बोरा नाम से जाना जाता है। हाड़बोड़ा समारोह साल में एक बार होता है। धूमकुड़िया उरांव जनजाति का युवा गृह है। धूमकुड़िया वस्तुतः जनजाति प्रशिक्षण केंद्र था। धूमकुड़िया में प्रवेश तीन वर्ष में एक बार दिया जाता है। युवकों धूमकुड़िया को जोंख एरेपा के नाम से जानते हैं। युवतियों के धूमकुड़िया को पेल एरेपा नाम से जाना जाता है। जोंख एरेपा को धांगर कुड़िया नाम से भी जाना जाता है और जोंख एरेपा के मुखिया को महतो या धांगर कहा जाता है। और महिलाओं के लिए जो रेपा होती है, ठीक है, उनकी देखभाल करने वाली महिला बड़की धांगरीन कहलाती है। उरांव जनजाति में नाच मैदान को आखड़ा के नाम से जाना जाता है। आखड़ा उरांव की एक महत्वपूर्ण सामाजिक सांस्कृतिक संस्था है। आखड़ा प्रायः गांव के बीच में स्थित नाच मैदान होता है। आखड़ा में पर्व त्योहार एवं महत्वपूर्ण धार्मिक अवसरों पर दिन भर नाच गान चलता है। जदुर नृत्य उरांवों का सर्वाधिक लोक नृत्य लोकप्रिय नृत्य है। उरांव जनजाति में पिता तथा उसके सभी भाई एक ही शब्द बा से संबोधित किए जाते हैं। उरांव में विवाह का सर्वाधिक प्रचलित रूप आयोजित ब्याह होता है। उरांव जनजाति का सर्वोच्च देवता धर्मेश हैं। धर्मेश उरांव का मुख्य देवता है। धर्मेश सिंह बोंगा या सूर्य का प्रतीक हैं। धरती माता धर्मेश की दंपति मानी जाती है। उरांव का ग्राम देवता ठाकुर देव हैं। उरांव का कुल देवता पूर्वजात्मा है। उरांव का सीमांत देवता डिहवार हैं। उरांव का पहाड़ देवता मारांग बुरु हैं।
उरांव जनजाति के महत्वपूर्ण त्यौहार कर्मा एवं सरहुल है। उरांव जनजाति में रोपनी के समय फसल की रक्षा के लिए भेलवा पूजा होती है। उरांव जनजाति में अन्य प्रयोग से पूर्व नई फसल का एक अंश पहले सरना बुढ़िया को अर्पित किया जाता है। उरांव जनजाति में गांव के कल्याण के लिए साल में एक बार गोरिया पूजा होती है। उरांव जनजाति का गांव भुईहरी के नाम से जाना जाता है। उरांव जनजाति के पंचायत को पचोरा कहा जाता है। पाहन और महतो उरांव गांव के दो प्रमुख अधिकारी होते हैं। पाहन पाहन खूंट का एवं महतो महत महतो खूंट का होता है। पड़हा का गठन सात बारह इक्कीस बाईस गांवों को मिलाकर होता है एवं इसका मुखिया पड़हा राजा कहलाता है। उरांव के एक गांव का दूसरे गांव के साथ हुए विवाहों का निपटारा पड़हा में होता है। युवक युवतियों का सबसे बड़ा त्यौहार जतरा मनाने वाली जनजाति उरांव है। उरांवों के संघीय पंचायत को पड़हा कहा जाता है। घूमकुड़िया उरांव से संबंधित है और झारखंड की जनजातियों में सर्वाधिक विकास उरांव जनजाति का हुआ है। आगे है मुंडा जनजाति के बारे में। देखिए, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है मुंडा। प्रजातीय दृष्टि से मुंडा को प्रोटो ऑस्ट्रोलाइड समूह में रखा गया है। मुंडा जनजाति झारखंड में कोलेरियन समूह की एक सशक्त जनजाति है। मुंडा जनजाति अपनी मूल भूमि तिब्बत को मानते हैं। मुंडा जनजाति का मुख्य एवं प्रथम प्रशासकीय केंद्र सुतियांबे में था। मुंडा जनजाति के लोग स्वयं को होड़ो होड़ोको कहते हैं। मुंडा लोग अपनी जाति को होड़ो कहते हैं। मुंडा जनजाति को कोल के नाम से भी जाना जाता है। मुंडा जनजाति के लोग मुंडारी भाषा बोलते हैं। मुंडारी भाषा का संबंध ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा समूह से है। मुंडा जनजाति के लोग अपनी भाषा को होड़ो जगर कहते हैं। मुंडा जनजाति का मुख्य निवास स्थान है रांची। मुंडा जनजाति में पंचायत स्थल एवं नाच के मैदान को आखड़ा कहा जाता है। मुंडा जनजाति के पूजा स्थल को सरना कहा जाता है। मुंडा जनजाति में समाधि स्थल को शासन कहा जाता है। शासन में मृतकों की पुण्य स्मृति में पत्थर की शिलालेख रखा जाता है, जो शासन दीरी एवं हड़गद्दी कहलाते हैं। मुंडा जनजाति के शासन में जुग टोपा समारोह के साथ मृतक व्यक्ति की हड्डियाँ गाड़ी जाती हैं। मुंडा जनजाति के युवा गृह को तीती ओढ़ गीती ओड़ा नाम से जाना जाता है। मुंडा गांव में प्रायः तीन टोलों टोले जो हैं वो होते हैं। मुंडा गांव का प्रधान मुखिया मुंडा या हातू मुंडा कहलाता है। मुंडा गांव का धार्मिक प्रधान पाहन कहलाता है। आगे देखिए, पाहन का सहायक पुजार या पनभरा कहलाता है। मुंडा जनजाति में ग्रामीण पुजारी को डेहरी कहा जाता है। मुंडा जनजाति में झाक झाड़ फूंक का कार्य देवड़ा करता है। मुंडा जनजाति के सर्वोच्च देवता सिंह बोंगा है। मुंडा जनजाति में ग्राम देवता को हातू बोंगा के नाम से जाना जाता है। मुंडा जनजाति में कुल देवता को ओड़ा बोंगा के नाम से जाना जाता है। देसावली मुंडा गांव की सबसे बड़ी देवी होती है। मुंडा जनजाति में पहाड़ देवता को बुरु बोंगा के नाम से जाना जाता है। इकीर बोंगा मुंडाओं का जल देवता है। मुंडाओं के धर्म का आधार जीववाद है। मुंडाओं के धर्म का आधार जीववाद है। मुंडा जनजाति के गोत्र को किली नाम से जाना जाता है। मुंडाओं की प्रसिद्ध कथा सोसो बोंगा बैलेड रूप में गढ़ी गई है। मुंडाओं के सर्वाधिक महत्वपूर्ण पर्व सरहुल को बा पर्व के नाम से भी जाना जाता है। बतौली पर्व को छोटा सरहुल के नाम से जाना जाता है। अनोबा पर्व को धान बुनी पर्व के नाम से जाना जाता है। मुंडा जनजाति में वर वधु मूल्य को गुनोंग कहा जाता है। मुंडाओं के कान छेदने संस्कार को तुकुई लुतुर के नाम से जाना जाता है। मुंडा अपने गांव को हातू कहते हैं। विधवा विवाह को मुंडा जनजाति में सगाई नाम से जाना जाता है। मुंडा जनजाति में तलाक को साचा साकमचारी कहा जाता है। मुंडा जनजाति महली मुंडा एवं कंपाट मुंडा नामक दो शाखाओं में विभक्त है। रिजले ने मुंडा जनजाति के 340 गोत्रों का जिक्र किया है।
सोमा सिंह मुंडा ने अपने संक्षिप्त मोनोग्राफ मुंडा में मुंडा जनजाति के तेरह उपशाखाओं की चर्चा की है। मुंडा जनजाति में पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला वस्त्र बटोई एवं करेया कहलाता है। मुंडा जनजाति में महिलाओं द्वारा पहने जाने वाला वस्त्र पारेया कहलाता है। मुंडा जनजाति का झारखंड में आगमन लगभग 600 ईस्वी ईसा पूर्व वह माना जाता है। आगे है हो। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की चौथी सबसे बड़ी जनजाति है हो जनजाति। प्रजातीय दृष्टि से हो जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड श्रेणी में रखा गया है। कोल्हान हो जनजाति का संकुल क्षेत्र है। हो जनजाति के लोग हो भाषा बोलते हैं। हो जनजाति के ग्राम पंचायत की बैठक आखड़ा में होती है। हो जनजाति के लोग आखड़ा को अस्टेह तुरतुड़ कहते हैं। मानकी मुंडा शासन प्रशासन हो जनजाति की पारंपरिक जातीय शासन प्रणाली है। हो जनजाति के ग्राम पंचायत को पीड़ नाम से जाना जाता है। कोल्हान में गांवों को छब्बीस पीड़ में बांटा गया है। पीड़ का प्रधान मानकी होता है। हो गांव का प्रधान मुंडा होता है। मुंडा का सहायक डाकुआ कहलाता है। हो जनजाति की जीविका का मुख्य साधन खेती होता है। हो जनजाति के मुख्य भूमि की तीन श्रेणी है, बेड़ो, वादी, गोड़ा भूमि। हो जनजाति की मुख्य फसल धान है। इल्ली हो जनजाति का प्रिय या पवित्र पेय होता है। आगे है इसके बाद कि हो परिवार पितृसत्तात्मक एवं पितृवंशीय होता है। हो परिवार का पिता परिवार का मुखिया व कर्ता धर्ता होता है। हो परिवार की गिनती चूल्हों की संख्या से होती है। जब हो जनजाति में महिलाओं को हल व तीर धनुष चलाना व छूना एवं वाद्य यंत्रों को स्पर्श करना मना है, निषेध किया गया है। हातू को हो जनजाति के लोग राजनीतिक इकाई मानते हैं। रिजले ने हो जनजाति को छियालीस गोत्रों का जिक्र किया है। हो जनजाति के लोग पिता के लिए अपू शब्द का प्रयोग करते हैं। हो जनजाति में विवाह का सर्वाधिक प्रचलन रूप आंदी विवाह है। गैर जनजातियों के साथ विवाह को दिकू आंदू विवाह कहते हैं। आगे है कि ओपोरतिपी विवाह मैरिज बाय कैप्चर के नाम से जाना जाता है। लड़का लड़की की मर्जी से संपन्न विवाह को राजी खुशी विवाह कहलाता है। हो जनजाति में क्रय विवाह को आंदी कहला कहा जाता है। आंदी और ओपोरतिपी विवाह को जनजाति में संबंधित है। हो जनजाति के देवता बोंगा कहे जाते हैं। हो जनजाति का सबसे बड़ा देवता सिंह बोंगा है। हो जनजाति में ग्राम देवता को पाहुई बोंगा के नाम से जाना जाता है। हो जनजाति में वर्ष वर्षा का देवता देसौली को माना जाता है। हो समाज में धार्मिक अनुष्ठान का कार्य देवड़ी द्वारा संपन्न कराया जाता है। हो जनजाति में घातक देवताओं की पूजा देवा करता है। हो जनजाति के पर्व कृषि से जुड़े होते हैं। हो जनजाति के बाह्य पर्व यानी कि बीजारोपण में पूरा गांव शामिल होता है। हो जनजाति में जोमनामा नए अन्न खाने से संबंधित है। हो जनजाति के घरों के किनारे पर निर्मित पूर्वजों के पूजा स्थल आदिंग कहलाता है। बोंग नृत्य हो जनजाति में प्रचलित है। आगे है खरवार जनजाति। देखिए, खरवार जनजाति वीर एवं लड़ाकू जनजाति है। अधिकांश विद्वान इन्हें द्रविड़ मूल के मानते हैं। खरवार जनजाति का मूल स्थान खेरी छार था। खरवार जनजाति अपने सम्मान के लिए सर्वस्व न्यौछावर कर देने तथा सत्य बोलने के गुणों के कारण पहचानी जाती है। खरवार जनजाति खेतीबाड़ी भाषा बोलते हैं, खेरवारी भाषा बोलते हैं। खरवार जनजाति की सर्वाधिक संख्या पलामू में पाई जाती है। डाल्टन के अनुसार खरवार चार उपजातियों में विभक्त हैं। संडर ने खरवारों की छह उपजातियां सूर्यवंशी, दौलतवंशी, घटबंदी और खेरी और भोगती झंगू या मझिया बताई है। रिजले ने रोहतास को खरवारों का मूल स्थान बताया है। खरवार जनजाति अपने को सूर्यवंशी मानते हैं। खरवार जनजाति अपने को अठारह हाजरी कहते हैं। क्या कहते हैं? अठारह हाजरी कहते हैं। खेरवारी भाषा का संबंध आस्ट्रिक परिवार से है। खरवारों में विवाह का सर्वाधिक प्रचलित रूप आयोजित विवाह है। खरवारों के मुख्य देवता सिंह बोंगा हैं। खरवार जनजाति का धार्मिक पुरोधा बैगा होता है। खरवारों की पंचायत को बैठकी कहा जाता है। खरवार जनजाति के चार गांव की पंचायत को चट्टी और पांच गांव की पंचायत को पचौरा और सात गांव की पंचायत को सतौरा कहा जाता है। झारखंड की सर्वाधिक युद्धक जनजाति खरवार जनजाति है। आगे है खड़िया जनजाति। प्रजातीय दृष्टि से खड़िया जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रॉइड समूह में रखा गया है। खड़िया जनजाति तीन शाखा में पहाड़ी खड़िया, दूध खड़िया और ढेलकी खड़िया में विभक्त है। खड़िया जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या गुमला सिमडेगा जिले में निवास करती है। रोहतासगढ़ को खड़िया जनजाति का मूल स्थान माना जाता है। खड़िया जनजाति का सर्वाधिक इकाईकरण हुआ है, ईसाईकरण हुआ है, माने ईसाई बदल गए। खड़िया जनजाति के गांव शंख कोयल नदियों के तट पर बसे हुए हैं। खड़िया जनजाति की भाषा खड़िया का संबंध आस्ट्रिक एशियाटिक परिवार से है। खड़िया जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित ओ ओलोल दाय असल विवाह है। क्रय विवाह को खड़िया जनजाति में ओलोल दाय एवं असली विवाह के नाम से जाना जाता है। हठ विवाह को खड़िया जनजाति में डूकू चोलकी नाम से जाना जाता है। अपहरण विवाह को खड़िया जनजाति में तापा या तनीला नाम से जाना जाता है। सहपलायन विवाह को खड़िया जनजाति में उधरा उधरी नाम से जानते हैं। खड़िया जनजाति का सबसे बड़ा देवता बोडो यानी कि सूर्य है। खड़िया जनजाति के लोग पहाड़ देवता को पाट दुबो कहते हैं। खड़िया जनजाति के लोग वन देवता को बोराम कहते हैं। खड़िया जनजाति के लोग अपनी भाषा में भगवान को गिरिंग बेरी धर्म राजा कहते हैं। खड़िया जनजाति का धार्मिक प्रधान पुजारी, ठीक है, कोला कहलाता है। आगे है इसके बाद कि बाबीड़ बंजा बंगारी और कादो लेटा पर्व का संबंध खड़िया जनजाति से है। खड़िया गांव का मुखिया प्रधान कहलाता है। ग्रामीण पंचायत को खड़िया जनजाति के लोग दंदिया कहते हैं। आगे है भूमि जनजाति के बारे में। देखिए, प्रजातीय दृष्टि से भूमि जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रॉइड श्रेणी में रखा गया है। झारखंड की भूमि जनजाति को जनजाति का हिंदू संस्करण कहा जाता है। मुगल काल में भूमि जनजाति को चुआड़ उपनाम से जाना जाता था। भूमि जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या पूर्वी सिंहभूम जिले में पाई जाती है। धनबाद में भूमिज को सरदार नाम से पुकारा जाता है। भूमिज जनजाति की सर्वोच्च देवता ग्राम ठाकुर और गोराई ठाकुर हैं। भूमिजों के पुजारी को लाया कहा जाता है। भूमिजों के पंचायत का मुखिया प्रधान कहलाता है। भूमिजों से विवाह सर्वाधिक प्रचलित रूप में आयोजित किया जाता है। भूमिज लोग अच्छे गृहस्थ और काश्तकार होते हैं। भूमिज में तलाक प्रथा पाई जाती है। भूमिज का धर्म जीवात्मवाद और हिंदू धर्म का मिश्रित रूप है। आगे है लोहरा जनजाति। देखिए, प्रजातीय दृष्टि से लोहरा जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रॉइड समूह में रखा गया है। लोहरा जनजाति के लोग सदानी भाषा बोलते हैं। लुहारी लोहरा जनजाति का परंपरागत पैतृक पेशा है। लोहरा जनजाति के सर्वश्रेष्ठ देवता सिंह बोंगा एवं धरती माई देवता हैं। लोहरा जनजाति की सर्वाधिक संख्या दक्षिण छोटानागपुर प्रमंडल में पाई जाती है। साठ, सोन, मगहिया, तु, तुतली, कछुआ गोत्र का संबंध लोहरा जनजाति से है। आगे है गोंड जनजाति।
गोंड जनजाति को द्रविड़ प्रजाति की एक शाखा मानी जाती है। गोंड जनजाति की भाषा गोंडी कहलाती है। गोंड लोग संयुक्त परिवार को भाईबंद कहते हैं। गोंड जनजाति के लोग मध्य प्रदेश से स्थानांतरित होकर झारखंड आए। गोंड लोग स्थानांतरित खेती को दीपा व बेबार कहते हैं। गोंड जनजाति में परगमन विवाह की प्राथमिकता है। गोंड जनजाति में वधु मूल्य देकर विवाह करने की पारिपाटी सर्वाधिक लोकप्रिय है। गोंड जनजाति में अंतरजातीय का समगोत्रीय विवाह वर्जित है। गोंड जनजाति में पत्नी द्वारा पहले पति को छोड़कर दूसरे पुरुष से विवाह करने के पश्चात नए पति द्वारा दिए जाने वाला विवाह खर्च बुंदा कहलाता है। गोंड जनजाति में जब कोई संयुक्त परिवार विस्तृत परिवार में विकसित हो जाता है तो बड़े भाई बिरादरी कहा जाता है। गोंड जनजाति के लोग मृत्यु के बाद शव को मसनी में दफनाते हैं। गोंड जनजाति का सबसे बड़ा देवता ठाकुर देव व बूढ़ा देव हैं। गोंड के पुजारी को बैगा कहा जाता है। गोंड लोग बैगा को सयाना नाम से भी पुकारते हैं। आगे है महली। देखिए महली जनजाति के बारे में है। मलही जो महली जनजाति हैं झारखंड की शिल्पी जनजाति हैं जो बांस की कला में दक्ष और प्रवीण मानी जाती है। रिजले ने महली जनजाति को पांच उपजातियां बांस फोड़ महली और पातर महली, सुल्की और तांती महली तथा महली मुंडा में विभक्त किया है। बांस फोड़ महली का मुख्य कार्य बांस का सामान तैयार करना है। तांती महली पालकी ढोने का कार्य करते हैं। महली मुंडा को रिजले ने लोहरदगा में सीमित बहिर्वर्ती या दूरस्थ लघु उपजाति कहा है। महली जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या रांची जिला में पाया जाता है। महली परिवार पितृसत्तात्मक और पितृवंशीय होता है। महली का धर्म प्रकृतिवाद और जीववाद और हिंदू धर्म का मिश्रित रूप है। महली परिवार का विवाह टोट टोटमवादी वंशों में होता है। महली जनजाति के लोग वधु मूल्य को पोन टका कहते हैं। महली जनजाति के सर्वोच्च देवता सुरजी देवी हैं। महली जनजाति के लोग पुरखों की पूजा गोडम साकी के रूप में करते हैं। आगे है सौरिया पहाड़िया जनजाति। देखिए सौरिया पहाड़िया जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रॉइड प्रजाति में आते हैं। सौरिया पहाड़िया जनजाति मुख्य रूप से संथाल परगना प्रमंडल में निवास करती है। सौरिया पहाड़ी स्वयं को मलेर कहते हैं। सौरिया पहाड़ी की बोली मालतो कहलाती है। मेगास्थनीज ने भारत भ्रमण के क्रम में राजमहल पहाड़ी के अधोभाग में रहने वाले आदि जाति का उल्लेख माली या सैरी के रूप में किया है। सौरिया पहाड़ी की मालतो भाषा द्रविड़ भाषा समूह से संबंधित है।
सदरलैंड के प्रयास से 1833 ईस्वी में सौरिया पहाड़िया जनजाति के लिए एक पृथक पहाड़ी क्षेत्र दामिन एकोह का सृजन हुआ। संथाल परगना के अधिकांश सौरिया लोग बांग्ला भाषा का प्रयोग करते हैं। झूम या स्थानांतरित कृषि को सौरिया पहाड़ी कुरवा कहते हैं। सौरिया समाज पितृसत्तात्मक और पितृवंशीय होता है। सौरिया समाज अंतःविवाही समुदाय समुदाय है। इनके बीच गोत्र नहीं पाया जाता है। सौरिया समाज में विवाह का आधार नातेदारी होता है। सौरिया पहाड़िया में सर्वाधिक प्रचलित विवाह आयोजित होता है। सौरिया पहाड़िया में विवाह कार्यक्रम का संचालन वेद सिद्धू करता है। कोडबा सौरिया पहाड़ी जनजाति का युवा गृह है। सौरिया पहाड़ियों के सर्वोच्च देवता लहू गोसाई है। बेरू गोसाई सूर्य, लहू गोसाई सृष्टिकर्ता, शिल्प गोसाई चांद, जरमाते गोसाई जन्मदेव, दरमारे गोसाई सत्यदेव सौरिया पहाड़िया का मुख्य देवता है। राजमहल की पहाड़ियों में बसी प्रमुख जाति सौरिया पहाड़िया है। रिजले ने सौरिया पहाड़ियों के धर्म को जीववाद कहा है। सौरिया पहाड़िए के धार्मिक कार्यों का संचालन कांदो मांझी करता है। सौरिया पहाड़िया में राजमार्ग का देवता पो गोसाई कहलाता है। औटगा सौरिया पहाड़ियों में शिकार का देवता माना जाता है। सौरिया पहाड़िया के गांव का प्रधान मांझी होता है। सौरिया पहाड़िया जनजाति में गोत्र की अवधारणा नहीं पाई जाती है। मलेर सौरिया पहाड़िया से संबंधित है। झूम सौरिया पहाड़िया से संबंधित है। आगे है चेरो जनजाति। चेरो जनजाति अपने को च्यवन ऋषि का वंशज मानते हैं। चेरो जनजाति की सर्वाधिक संख्या पलामू प्रमंडल में निवास करती है। चेरो जनजाति के लोग गांव को डीह कहते हैं। प्रजातीय दृष्टि से चेरो को प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड श्रेणी में रखा गया है। चेरो जनजाति में विवाह की तीन विधियां प्रचलित है, ढोला और घंघरार घंघराऊ और चढ़ाऊ। चेरो जनजाति में वधु मूल्य को दस्तूरी या झांपी कहा जाता है। चेरो विवाह बिल्कुल हिंदू विवाह की तरह होता है। चेरो जनजाति की पंचायत भैयारी कहलाती है। चेरो जनजाति के लोग सदानी भाषा बोलते हैं। आगे है वेदिया जनजाति। प्रजाति प्रजातीय दृष्टि से वेदिया जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड समूह में रखा गया है। वेदिया स्वयं को वेदवनिश यानी कि वेदवाणी कहते हैं। वेदिया जनजाति का सर्वोच्च देवता सूर्य हैं। वेदिया जनजाति में सूर्याही पूजा का विशेष महत्व है। वेदिया जनजाति का मुख्य धर्म स्थल सरना है।
चिडरा, बडवार, फेचा, काछिम, आहेर, बाम्बी, महुआ, डांडी, बिडवा, सुइया, महुकल, सूडी तथा सेहर गोत्र का संबंध बेदिया जनजाति से है। बेदिया जनजाति के गांव की सामाजिक समस्याओं का निर्णय लेने लेने देने वाला सर्वोच्च व्यक्ति प्रधान कहलाता है। आगे है चीक बड़ाइक जनजाति। देखिए, चीक बड़ाइक जनजाति को हाथ से बने कपड़ों का जनक कहा जाता है। चीक बड़ाइक जनजाति का मुख्य पेशा कपड़ा बुनना है। चीक बड़ाइक जनजाति की भाषा नागपुरी है। चीक बड़ाइक की सर्वाधिक संख्या गुमला सिमडेगा जिले में निवास करती है। चीक बड़ाइक जनजाति बड़ गोहड़ी बड़ जात एवं छोटे गोढ़ी छोटा जात वर्गों में विभक्त है। चीक बड़ाइक में पूर्ण विवाह को सगाई कहा जाता है। चीक बड़ाइक जनजाति में मृत्यु के बाद शव को मसान में दफन किया जाता है। चीक बड़ाइक के सर्वोच्च देवता सिंहबोंगा है। चीक बड़ाइक जनजाति के लोग देवी माई को सर्वोच्च देवी मानते हैं। आगे है माल पहाड़िया जनजाति। देखिए देखिए जो माल पहाड़ी जनजाति है उसके बारे में है आगे। माल पहाड़ी जनजाति झारखंड राज्य में आदिम जनजाति के रूप में चिन्हित है। प्रजाति दृष्टि से माल पहाड़ी जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड समूह में रखा जाता है। माल पहाड़िया का एक उपवर्ग के रूप में कुमार भाग पहाड़िया को माना जाता है। माल पहाड़िया को रिजले ने द्रविड़ वंश का माना है। माल पहाड़िया को सकरा जाति का वंशज माना जाता है। माल पहाड़िया का मुख्य निवास स्थल सरना परगना है, संस्थाल परगना है। माल पहाड़िया के जीवन जीवनोपार्जन, ठीक है, के मुख्य साधन है शिकार, खाद्य संग्रह, कुरवा, झूम खेती। आगे है माल पहाड़िया स्थानांतरित खेती को कुरवा कहते हैं। माल पहाड़िया की भूमि चार श्रेणियों सेम, टिकुर, डेग या घरबाड़ी में विभक्त है। इसमें सेम सर्वाधिक उपजाऊ भूमि है। माल पहाड़िया में वधु मूल्य में सुअर देने की प्रथा है। सुअर माल पहाड़िया की आर्थिक स्तर और सामाजिक प्रतिष्ठा का प्रतीक है। माल पहाड़िया में वधु मूल्य पोन एवं बंदी कहलाता है। माल पहाड़िया में तलाक की स्वीकृति भैया याद देता है। माल पहाड़िया के सर्वोच्च देवता धरती गोरासी गोसाई है। धरती गोरासी गोसाई को वसुमती गोसाई एवं बीरू गोसाई के नामों से जाना जाता है। माल पहाड़िया की सबसे महत्वपूर्ण पूजा माघी पूजा है। माल पहाड़िया में जेठ के महीने में कुरवा खेती के में बीज डालने के समय बीजी बीची एराई पूजा होती है। माल पहाड़िया में गांगी पूजा भादो महीने में होती है। माल पहाड़िया में ओसरी एराई घाघरा पूजा अगहन महीने में की जाती है। माल पहाड़िया के गांव की मुखिया मांझी कहलाता है। आगे है कोरा जनजाति।
प्रजातीय दृष्टि से कोरा को प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड समूह में रखा जाता है। रिजले ने कोरा के सात उप समूहों को जैसे ढालो, मोलो, बदमिया, सोनरेखा, जेठिया, सिखरिया एवं गुड्डी का जिक्र किया है। कोरा जनजाति के लोग अपने घर को ओड़ा कहते हैं। कोरा अपने गोत्र को गुष्टी कहते हैं। कोरा जनजाति में वधु मूल्य को पोन कहा जाता है। कोरा जनजाति का पुजारी बैगा कहलाता है। कोरा गांव का प्रधान महतो होता है। आगे है परहिया जनजाति। परहिया जनजाति का संबंध प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड समूह से है। परहिया जनजाति झारखंड राज्य में आदिम जनजाति के रूप में चिन्हित है। रिजले ने परहिया को पलामू का लघु द्रविड़ जनजाति माना है। परहिया का मूल स्थान पलामू रहा है। परहिया में परिवार का गिनती कुराला यानी चूल्हे से होती है। परहिया में ढाली संबंध कन्या आ, मूल से है और परहिया लोगों द्वारा बनाए गए झोपड़ी नुमा घर को झाला कहा जाता है। परहिया जनजाति में आयोजित विवाह का प्रचलन सर्वाधिक है। परहिया जनजाति पंचायत को भयारी या जाति गोड़ कहते हैं। परहिया जनजाति के पंचायत का मुखिया महतो या प्रधान कहलाता है। परहिया जनजाति के मुआ पूजा, पूर्वजों की पूजा जो है काफ़ी प्रचलित है। आगे है किसान जनजाति। किसान जनजाति के लोग स्वयं को नगेसिया कहते हैं। किसान जनजाति को डाल्टन ने पांडवों का वंशज बताया है। किसान जनजाति का मुख्य निवास स्थल है पलामू। किसान जनजाति का समाज दो वर्गों में भांगो सिंदुरिया और तेलिया में विभक्त है। किसान जनजाति में सर्वाधिक लोकप्रिय विवाह आयोजित विवाह है। किसान जनजाति में परीक्षा विवाह का भी प्रचलन है। किसान जनजाति में कन्या मूल डाली की प्रथा है। किसान जनजाति का सर्वोच्च देवता सिंगबोंगा है। आगे है कोरबा। कोरबा जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड समूह के प्रजाति से संबंधित है। कोरबा जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या गढ़वा जिला में पाई जाती है। कोरबा जनजाति की दो उप उपजातियां हैं, पहाड़ी कोरबा और बिहारिया कोरबा। पहाड़ पर रहने वाली पहाड़ियाँ कोरबा कहा जाता है। कोरबा जनजाति के सर्वोच्च देवता सिंगबोंगा हैं। कोरबा जनजाति का पुजारी बैगा कहलाता है। कोरबा जनजाति में चढ़के तथा ढोला का संबंध विवाह से संबंधित है। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की आदिम जनजातियों में कोरबा का तीसरा स्थान है। कोरबा जनजाति की पंचायत को मयारी कहा जाता है। आगे है बिंझिया जनजाति। बिंझिया जनजाति स्वयं को बिंध बिंध निवासी कहते हैं। बिंधिया जनजाति की सर्वाधिक संख्या गुमला सिमडेगा में पाई जाती है। बिंधिया जनजाति में विवाह के गुलैची विवाह, डुकू विवाह, सगाई संगा प्रकार पाए जाते हैं। बिंझिया जनजाति में वधु मूल्य को डाली कटारी कहा जाता है। बिंझिया लोग तलाक को छोड़ा छोड़ी कहते हैं। बिंझिया जनजाति के लोग देवी की पूजा विंध्यवासिनी के रूप में करते हैं।
मादी और गादी बिंझिया जनजाति के पंचायत को प्रधान होते हैं। आगे है असुर जनजाति। झारखंड की धरातल पर सर्वप्रथम असुर जनजाति का प्रवेश हुआ था। असुर को अल्पसंख्यक आदिम जनजाति की श्रेणी में रखा गया है। असुर जनजाति का उल्लेख ऋग्वेद में है, आरण्यक में है, उपनिषद में है, महाभारत आदि ग्रंथों में मिलता है। असुर जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड प्रजाति से संबंधित है। असुर जनजाति को पूर्व देवा कहा जाता है। ऋग्वेद में असुरों को अन, अनासह, अवर्त, मूर्धवाच तथा अयासी और सुदृढ़ कहा गया है। असुर जनजाति को सिंधु सभ्यता के प्रतिष्ठापक के रूप में माना जाता है। असुर जनजाति की संख्या को मय संस्कृति कहा जाता है। ऋग्वेद में असुरों के साथ आर्यों के संघर्ष की चर्चा है। झारखंड के असुरों में प्रचलित दंत कथाओं के आधार पर उनका प्रवेश मध्य प्रदेश से हुआ है। आगे है प्रजातीय दृष्टिकोण से असुर प्रोटो ऑस्ट्रेलिया श्रेणी में आया आते हैं। असुर जनजाति असुरी भाषा बोलते हैं। असुर जनजाति का परंपरागत पेशा है लोहा गलाना। वीर असुर, बिरजिया असुर एवं अगरिया असुर इन जनजाति की उपजातियां हैं। असुर का मुख्य निवास स्थान पाट क्षेत्र है। असुरों की सर्वाधिक आबादी गुमला जिले में पाई जाती है। असुर जनजाति के युवा ग्रह को गीती ओड़ा कहते हैं। असुर गोत्र को परास कहते हैं। ईदी मी यानी कि ईदी ताइमा विवाह की एक अनोखी विधि है। इसका संबंध असुर जनजाति से है। असुर जनजाति में नाच के मैदान को अखड़ा कहा जाता है। असुर जनजाति के सर्वोच्च देवता सिंह बोंगा है। असुर जनजाति की धार्मिक जो प्रधान है वो बैगा हैं। आगे है सबर जनजाति के बारे में। सबरों की सर्वाधिक जनसंख्या पूर्व सिंहभूम जिले में पाई जाती है। सबर जनजाति के मुख्य नृत्य डोमकच तथा पंतासालिया है। सबर जनजाति की जाहरा शाखा का अस्तित्व झारखंड में है। सबरों के पंचायत का प्रधान प्रमुख प्रधान कहलाता है। सबर जनजाति के लोग काली एवं मनसा की उपासना करते हैं। आगे है खोंड जनजाति। खोंड जनजाति की सर्वाधिक आबादी संथाल परगना में पाई जाती है। खोंड जनजाति का संबंध द्रविडियन प्रजाति से है। खोंड लोग कोंधी भाषा बोलते हैं। खोंड जनजाति कुदा गोत्र में बटे होते हैं। खोंड जनजाति की बुरा पेनू सूर्य देवता में गहरी आस्था है, जिसे बेलापून सिंह मोंगा कहते हैं। खोंड जनजाति शत प्रतिशत अपने को हिंदू मानते हैं। खोंड जनजाति में स्थानांतरित खेती को पोड़छा कहा जाता है। खोंड लोगों में पुराने जमाने में मनुष्य बलि को प्रथा प्रचलित थी। यह प्रथा मारियाह कहलाती थी। खोंडों की पारंपरिक ग्राम्य संगठन का मुखिया गौटिया कहलाता था।
आगे है बिरहोर। बिरहोर झारखंड की एक अल्पसंख्यक आदिम जनजाति है। बिरहोर जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रॉइड में आती है। बिरहोर का शाब्दिक अर्थ है जंगल के लोग। बिरहोर ऑस्ट्रो एशियाटिक समूह की भाषा बोलते हैं। बिरहोर जनजाति बिरहोरी भाषा बोलते हैं। बिरहोर जनजाति की सर्वाधिक संख्या हजारीबाग क्षेत्र में पाई जाती है। बिरहोर जनजाति की सामाजिक संरचना के आधार वास स्थल कहलाता है। बिरहोर की बस्ती को टंडा कहा जाता है। बिरहोर जनजाति के लोग टहनियों से निर्मित जिस झोपड़ी में रहते हैं वह कुंबा कहलाता है। बिरहोर के युवा गिरोह को गीती ओड़ा कहा जाता है। नाम नपम बापला, सदर बापला, उर्दा उर्दी बापला, बोलू बापला, सांगा, हिरुम, सिंधुपुर, किरिंग, जवाई, बेंगकडी तथा गोल्ट बिरहोर जनजाति में प्रचलित विवाह के प्रमुख पद्धति है। बिरहोर जनजाति में क्रय विवाह, आयोजित विवाह में सदर बापला कहा जाता है। बिरहोरों में प्रचलित किरिंग बापला, जवाई बापला सेवा विवाह है। बिरहोर जनजाति में सहपलायन विवाह को उर्दा उर्दी बापला कहते हैं। बिरहोर जनजाति में विनिमय विवाह को गुआ विवाह या गोल्ट विवाह बापला कहते हैं। हट विवाह को बिरहोर जनजाति में बोलो बापला नाम से जाना जाता है। बिरहोर जनजाति में विधवा विवाह को सांगा बापला कहते हैं। बिरहोरों के मुख्य देवता सिंहबोंगा हैं। बिरहोर के सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक एवं आर्थिक क्रियाकलापों का संचालन नाये करता है। आगे है गोड़ाई जनजाति। देखिए, गोड़ाई जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रॉइड प्रजाति से संबंधित है। गोड़ाई जनजाति की मुख्य निवास स्थान है रांची। गोड़ाई जनजाति देवी माई और पुरुविया के उपासक हैं। गोड़ाई जनजाति सदानी भाषा का प्रयोग करते हैं। गोड़ाई जनजाति के पुजारी बैगा कहा जाता है। गोड़ाई जनजाति झारखंड की एक अल्पसंख्यक जनजाति है। भाषा की दृष्टि से गोड़ाई जनजाति ऑस्ट्राइड भाषा परिवार के वर्ग में आते हैं। गोड़ाई जनजाति की आर्थिक व्यवस्था मिश्रित है। आगे है करमाली जनजाति। देखिए, प्रजाति दृष्टि से करमाली जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रॉइड समूह में रखा जाता है। करमाली जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या हजारीबाग क्षेत्र में निवास करता है। करमाली जनजाति का मुख्य पेशा लुहारी है। कछुआर, कैथवार, संढवार, सोना, करहर, तिर्की तथा खलकुहार गोत्र का संबंध करमाली जनजाति से है। करमाली जनजाति के सर्वोच्च देवता सिंह बोंगा हैं। करमाली जनजाति टूसू पर्व को पीड़ा पर्व एवं बड़का पर्व कहते हैं। करमाली जनजाति के पुजारी को पाहन एवं नाया कहा जाता है। करमाली जनजाति के ग्राम पंचायत का मुखिया मालिक कहलाता है। करमाली जनजाति की भाषा कुरमाली है। आगे है बिरजिया जनजाति। बिरजिया जनजाति झारखंड की एक अल्पसंख्यक आदिम जनजाति है।
बिरजिया जनजाति अपने को पुंडरीक नाग का वंशधर मानते हैं। बिरजिया जनजाति दो भाषा, दो भागों में विभक्त है, सिंदुरिया और तेलिया। बिरजिया जनजाति का संबंध प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड समूह से है। बिरजिया जनजाति को असुर जनजाति का एक उपभाग माना जाता है। बिरजिया जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या लातेहार जिला में निवास करती है। आगे है बैगा जनजाति। बैगा जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण पलामू क्षेत्र में है। बैगा जनजाति के लोग बाघ को पवित्र पशु मानते हैं। मनगी, लामसेना, पैदुल, उघाड़िया, उठावा, चोर विवाह आदि बैगा समाज में प्रचलित प्रमुख विवाह है। इनमें सर्वाधिक लोकप्रिय मंगनी है। बैगा जनजाति के मुख्य देवता बड़ा देव हैं। सखुआ वृक्ष का बड़ा देव का निवास स्थल है। बैगा लोग प्रत्येक नौ वर्ष पर रस नावा पर्व मनाते हैं। बैगा के सामुदायिक पंचायत का मुखिया मुकद्दम कहलाता है। आगे है बथुड़ी जनजाति। बथुड़ी जनजाति मुख्यतः धालभूम, पूर्वी सिंहभूम के पड़ाही पहाड़ी श्रृंखलाओं में स्वर्ण रेखा नदी के तट पर बसे हुए हैं। धालभूम के बथुड़ी स्वयं को क्षत्रिय मानते हैं। भौतिक लक्षण के आधार पर बथुड़ी जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड समूह में आते हैं। बथुड़ी जनजाति के गांव का पुजारी व पंचायत का प्रधान देहरी होता है। क्या होता है? देहरी होता है। बथुड़ी के सांस्कृतिक जीवन की मुख्य विशेषता नाच गान है। बथुड़ी जनजाति में विवाह का सर्वाधिक प्रचलित रूप आयोजित विवाह है। बथुड़ी जनजाति ग्राम देवता को सर्वोपरि मानते हैं। बथुड़ी जनजाति की मृत्यु होने पर शव को शासन में अग्नि के हवाले किया जाता है। आगे है बंजारा जनजाति। बंजारा जनजाति के सर्वाधिक संख्या संथाल परगना में पाई जाती है। बंजारा जनजाति में विधवा विवाह को नियोग कहा जाता है। बं, बंजारा जनजाति के पर्याय रूप पर्याय के रूप में बंजारी, वंशनरी और ब्रिंजारी व्यापारी शब्द संबोधन के रूप में प्रचलित है। बंजारा जनजाति का समाज पितृसत्तात्मक होता है। बंजारा जनजाति चार समूहों चौहान, पवार, राठौर और उर्वा में विभाजित है। बंजारा जनजाति में वधु मूल्य को हरजी कहा जाता है। आगे है कंवर जनजाति। भारत सरकार द्वारा 8 जनवरी 2003 को झारखंड के इकतीसवें जनजाति के रूप में कंवर जनजाति को सम्मिलित किया गया है। प्रजाति दृष्टि से कंवर को प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड वर्ग में रखा गया है। कंवर अपना उद्गम कौरव से बताते हैं। कंवर जनजाति का निवास स्थल पलामू, गुमला, सिमडेगा है। प्रहलाद, वशिष्ठ, अभियार्य, सुखदेव, तुंडक, पराशर तथा विश्वामित्र कंवर जनजाति के प्रचलित प्रमुख गोत्र हैं। कंवर जनजाति में विवाह का प्रचलित रूप क्रय विवाह, डुकू विवाह और घर जिया विवाह है। कंवर जनजाति में वधु मूल्य को सुखदाम कहा जाता है। कंवर जनजाति के जाति पंचायत का मुखिया सयाना कहा जाता है।
आगे है कोल जनजाति। झारखंड की बत्तीसवीं जनजाति के रूप में कोल जनजाति को सम्मिलित किया गया है। कोल जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई समूह में रखा गया है। कोल जनजाति बारह गोत्रों में विभाजित किया गया है। कोल जनजाति में वधु मूल्य को पोटे कहते हैं। कोल जनजाति का पुश्तैनी पेशा लोहा गलाना है। कोल जनजाति के भाषा को कोल भाषा कहते हैं। कोल जनजाति के समाज का प्रधान मांझी कहलाता है। कोल जनजाति के सर्वोच्च देवता सिंह बोंगा हैं। आगे है इसमें झारखंड में जनजातियों का वर्गीकरण में टेबल। देखिए, आदिम जनजाति में यहाँ पास आठ आएंगे, जैसे असुर, बिरहोर, बिरजिया, परहिया, सबर, कोरवा, माल पहाड़िया और सरिया पहाड़िया। और अपने को सदान मानने वाले जनजाति हैं बिरजिया, चीक बड़ाई, गोड़ाइत, करमाली, लोहरा, महली और किसान। और अपने को ऊंच हिंदू मानने वाले जनजातियां हैं बथोड़ी, बेदिया, बीजिया, चेरो और खड़वार, खेरवार। ठीक है, आगे है विभिन्न जनजातियों की प्रमुख भाषा। ठीक है, देखिए संस्थाली जो है, संस्थाली भाषा कौन बोलते हैं? संस्थाल जनजाति, ये आस्ट्रिक भाषा समूह से हैं। कुड़ुख जनजाति उरांव बोलते हैं, द्रविड़ भाषा से हैं। माल पहाड़िया और सौरिया पहाड़िया मालतो बोलते हैं, ये द्रविड़ से हैं। खड़िया जो हैं वो खड़िया बोलते हैं, ये मुंडारी से संबंधित है। हो जनजाति हो बोलते हैं, ये मुंडारी आस्ट्रिक भाषा समूह से हैं। कोरा जो है वो कोरा भाषा बोलते हैं, मुंडारी आस्ट्रिक समूह से हैं। मुंडा किसान भूमिज मुंडारी बोलते हैं, ये भी आस्ट्रिक भाषा समूह से हैं। असुर असुरी बोलते हैं, ये भी आस्ट्रिक भाषा समूह से हैं। बिरहोर बिरहोरी बोलते हैं, ये भी आस्ट्रिक से है। खरवार खेरवारी बोलते हैं, आस्ट्रिक से हैं। लोहरा चेरो बिंझिया गुड़ाइत सदानी बोलते हैं, आस्ट्रिक भाषा परिवार से हैं। चिक बड़ाइक नागपुरी बोलते हैं, आस्ट्रिक भाषा परिवार से हैं। खोंड कौंधी बोलते हैं, आस्ट्रिक से है। करमाली खोटा बोलते हैं, आस्ट्रिक से है। गोंड गोंडी बोलते हैं, ये भी आस्ट्रिक भाषा परिवार से हैं। और कवारती सादरी कंवर बोलते हैं, ये भी आस्ट्रिक से हैं। और कोल जो है कोल भाषा बोलते हैं, ये भी आस्ट्रिक से संबंधित हैं। आगे है विभिन्न जनजातियों के युवा गृह के नाम। देखिए जो संस्थाल हैं इनके युवा गृह गोटुल होते हैं। उरांव के युवा गृह घुमकुड़िया होता है। मुंडा का युवा गृह गीती ओड़ा होता है। सूर्य पहाड़ियों का युवा गृह कोडवा होता है। बिरहोर का युवा गृह गीती ओरा और टंडा होता है। और जनजातियों के प्रमुख देवता हैं आगे। संस्थाल के प्रमुख देवता है सिंह बोंगा, मरांग बुरु और जाहेर एरा। उरांव के हैं धर्मेश प्रमुख देवता है, ठाकुर देव ग्राम देवता है, मरांग बुरु पहाड़ देवता है, डिहवार सीमांत देवता है और पूर्व जातमा कुल देवता है। मुंडा के प्रमुख देवता है सिंह बोंगा, हातू बोंगा ग्राम देवता, बुरु बोंगा पहाड़ देवता, इकीर बोंगा जल देवता, ओड़ा बोंगा कुल देवता, देसावली गांव के सबसे बड़ी देवी।
आगे हो जनजाति, सिंगबोंगा जो है प्रमुख देवता है, पाही बोंगा ग्राम देवता है, ओटी बोड़ोम पृथ्वी देवता है, मरांग बुरु पहाड़ देवता है और नारगे बोंगा नाग देवता है। खड़िया के प्रमुख देवता है बेड़ो जो कि सूर्य देवता है, पाट दुबा पहाड़ देवता है, बोरेम वन देवता है और गुमी सरना देवी है। खोंड के प्रमुख देवता है बेलापुन सूर्य देवता, खोंड के ठाकुर देव सूर्य देवता है, ठाकुरई देव धरती देवी है। सौरिया पहाड़ी के प्रमुख देवता है लहू गोसाई और बिल्प गोसाई चांद देवता है और बेरू गोसाई सूर्य देवता है। माल पहाड़िया का प्रमुख देवता है धरती गो, गोरासी गोसाई। आगे है विभिन्न जनजातियों के विभिन्न धार्मिक यानी कि पुजारी के नाम। नायके संस्थाल के प्रमुख पुजारी नायके, मुंडा उरांव के पाहन, खरवार खड़िया असुर बिरंजिया किसान के बैगा, परहिया सबर बथुरी के देवरी, माल पहाड़िया का देहुरी, बिरहोर का नाये, भूमिज का लाया, चेरो का गोसाई और हो का देवनवा। आगे है झारखंड का लोक नृत्य के बारे में। झारखंड का सबसे मशहूर लोक नृत्य है छऊ नृत्य। छऊ नृत्य झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले में प्रचलित है। सरायकेला के राजकुमार सुसेंधु नारायण सिंह द्वारा छऊ नृत्य का विदेश में सर्वप्रथम प्रदर्शन 1938 में कराया गया। आगे है इसके बाद कि छऊ नृत्य शैली का जन्म संस्थाल स्थान जो है वो सरायकेला है। छऊ नृत्य ओजपूर्ण नृत्य शैली है जिसमें पौराणिक एवं ऐतिहासिक कथाओं के मंचन के लिए पात्र तरह तरह के मुखौटे धारण करते हैं। पाइका नृत्य सैनिक पोशाक पहनकर पाइका नृत्य किया जाता है। जादूर समूह नृत्य, जादू नृत्य को नीर सुस्को कहा जाता है। कर्मा पर्व के अवसर पर करम नृत्य सामूहिक रूप से किया जाता है। जतरा सामूहिक नृत्य है, नचनी नृत्य है, नटुआ पुरुष प्रधान है। मगाह नृत्य को हो जनजाति में प्रचलित है। अग्नि धार्मिक नृत्य है और पंडवहिया नृत्य जन्मोत्सव के अवसर पर किया जाता है। नचनी नृत्य एक पेशेवर नृत्य है। आगे है जनजाति एवं जनजाति नृत्य एवं उनकी विशेषताएं। देखिए छऊ सरायकेला खरसावां का मुखौटा आधारित ओजपूर्ण नृत्य शैली है छऊ। पाइका सैनिक पोशाक के साथ किया जाने वाला नृत्य है। जदूर सामूहिक नृत्य शैली है। कर्मा त्यौहार के अवसर पर किया जाने वाला सामूहिक नृत्य है। जतरा सामूहिक नृत्य शैली है। नटुआ पुरुष प्रधान नृत्य शैली है। पवंडिया जन्मोत्सव के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य शैली है। मगा हो जनजाति में प्रचलित नृत्य है। आगे है लोकगीत एवं संगीत। देखिए झूमर गीत पर्व त्योहार के अवसर पर गाया जाता है। अग्नय गीत है और डैड धारा नृत्य वर्षा ऋतु में मुख्यतः देवथानों में गाया जाता है। दौड़, लांगड़े, बाहा, सहराय, मातवार, डहार, गोलवारी, भीनसार, रिंजा, झा डांटा और धुरु मजाक, झिका एवं दशाएँ लोकगीत का संबंध संथाल जनजाति से है।
जदूर, गेना ओ और जदूर, कर्मा, जतरा, जरगा तथा जपी मुंडारी भाषा के लोकगीत हैं। दौड़ संस्थानों के प्रेम और विवाह का विषय गीत है। अंडदंदी हो मुंडाओं के प्रेम विवाह का विषय गीत है। जपी मुंडाओं को आखेट विषय के लोकगीत है। बाहा पर्व के संबंधित जदुर वसंत गीत है। हैरो तथा नोमनामा लोकगीत संबंध हो से है। जनानी झूमर अगनई डोमकच झुमता विवाह झंझाइन महिलाओं द्वारा गाया जाने वाला लोकगीत है। झूमर गीत झूमर राग में गाया जाता है। अगनई गीत अंगरई राग अगनई राग में गाया जाता है। कर्मा सोहराई और अन्य जनजातियों त्योहारों में समूह नृत्य और गायन झूमर राग के विविध प्रकार प्रकट होते हैं। झंझाइत गीत जन्मोत्सव में गाया जाता है। डोमकच गीत विवाह के अवसर गाया जाता है। जतरा, धरिया, अषाढ़ी, कर्मा, मट्ठा जादूर उरांव जनजाति के लोक गीत हैं। आगे है लोक संगीत व उनके गाए जाने के अवसर। देखिए, डोमकच को विवाह के अवसर पर स्त्रियों द्वारा गाया जाता है। झूमर को तीज कर्मा, जीतिया, सोहराई के अवसर पर गाया जाता है। झंझाइन को जन्म संबंधी संस्कार अवसर पर गाया जाता है। आगे है दैत धारा को वर्षा ऋतु में देवस्थानों में गाया जाता है। प्रातःकली को इसका प्रदर्शन प्रातः काल में किया जाता है। अधरतिया को इसका प्रदर्शन मध्य रात्रि में किया जाता है। आगे है झारखंड के लोकगीत। संस्थाल जनजाति के लोकगीत है दौड़, माने विवाह संबंधी गीत है। वीर सेरेन जंगल के गीत है। मुंडा के है जादूर, सरहुल के पर्व पर गाया जाता है और अंधी विवाह के समय गाया जाता है। जापी शिकार के संबंध में गाया जाता है। हो बा है जो कि बसंत गीत है और हैरो है धान की बुआई के समय गाया जाने वाला। नोमनामा है नया अन्न खाने के समय अवसर पर गाया जाने वाला। उरांव के है सरहुल बसंत गीत है और जतरा, धुरिया और कर्मा है। आगे है लोकनाट्य। देखिए, जट जटिन लोक नृत्य में वैवाहिक जीवन को प्रदर्शित किया जाता है। जट जटिन तथा भकुली बंगा लोक नृत्य का आयोजन सावन कार्तिक माह में किया जाता है। बकुली बंका लोक नृत्य में जट एवं जटिन के द्वारा लोक नृत्य किया जाता है। कीर्तनिया लोक नाट्य का संबंध श्री कृष्ण से है। डोमकच लोकनाट्य का सर्वाधिक प्रदर्शन नहीं किया जाता है। ठीक है, सार्वजनिक प्रदर्शन नहीं किया जाता है। आगे है वाद्य यंत्र। देखिए, केंद्रीय सारंगी, भुआंग, एक तारा, गुपी, टुइला तंतु वाद्य यंत्र है। बांसुरी, सा, सानाई, सिंगा, निशान, शंख तथा मदन भेरी सुशीर वाद्य यंत्र है। मांदर, ढोल, ढाक, धमसा, नगड़ा, कारहा, चांगू, ढप, ताशा, डमरू, खंजरी, विषयक, ढाकी तथा जूड़ी, नागड़ा और वाद्य यंत्र है। झाल, झांझ, करताल, घंटा, थाला, मंदिर तथा का, काठी का संबंध घन वाद्य से है।
झारखंड का प्राचीनतम एवं सर्वाधिक लोकप्रिय वाद्य मांदर है। मांदर पार्श्वमुखी वाद्य है। केंद्रीय वाद्य को झारखंडी वायलिन के नाम से जाना जाता है। झारखंड का सर्वाधिक लोकप्रिय सुशीर वाद्य यंत्र बांसुरी है। केंद्रीय का भुआंग संथालों का प्रिय वाद्य है। धमसा वाद्य की आकृति कड़ाही जैसी होती है। छऊ नृत्य में धमसा की आवाज़ से युद्ध और सैनिक प्रमाण जैसे दृश्यों को साकार किया जाता है। डोंगी बांस से सबसे अच्छी बांसुरी बनाई जाती है। भैंस की सींग से सींगा वाद्य यंत्र बनाया जाता है। सानाई मंगल वाद्य यंत्र है। आगे है चित्रकला। जादो पटिया शैली संथाल जनजाति की सर्वाधिक मशहूर लोक चित्रकला शैली है। जादो पटिया शैली के चित्रकार को संथाली भाषा में जादो कहा जाता है। सोहराई चित्रकला में पशुपति को साड़ की पीठ पर खड़ा चित्रित किया जाता है। जनजातियों की प्रसिद्ध स्थानीय चित्रकला शैली सोहराई सोहराई पर्व से जुड़ी शैली है। सोहराई चित्रकला में जंगली जीव, जंतुओं, पक्षियों और पेड़ पौधों का उकेरा जाता है। बिरहोर जनजाति कोहबर चित्रकला में निपुण माने जाते हैं। कोहबर कला में प्राकृतिक परिवेश और स्त्री पुरुष संबंधों के विविध पक्षों का चित्रण होता है। कोहबर चित्रकारी विवाह के मौसम में की जाती है। कोहबर चित्रकारी में देवी का विशेष चित्रण मिलता है। कोहबर चित्रकारी में घर आंगन में ज्यामितीय आकृति में पेड़ पौधे, पत्तों आदि का चित्रण किया जाता है। आगे है भाषा एवं बोलियां। देखिए, भाषा के आधार पर झारखंड की जनजातियों को दो वर्गों में रखा जाता है। एक आस्ट्रिक माने मुंडा भाषा और दूसरा द्रविड़ द्रविडियन। द्रविड़ भाषा वर्ग में कुड़ुख, उरांव और मालतो, सौरिया एवं पहाड़ियाँ भाषाएं आती है। अन्य सभी भाषा बोली की आस्ट्रिक भाषा मुंडा भाषा से शामिल किया गया है। खड़िया, बिरहोर, भूमिज, करमाली, महली, बिरजिया तथा कोरवा बोलियां का संबंध मुंडारी से है। संथाली भाषा मुंडा भाषा उपवर्ग की भाषा है। कुड़ुख उरांव जनजाति की भाषा है। झारखंड की जनजाति आबादी में आस्ट्रिक वर्ग की भाषा सर्वाधिक प्रचलन है। झारखंड में हिंदी के बाद सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है संथाली। मालतो भाषा का संबंध सौरिया पहाड़िया एवं माल पहाड़िया से है। मुंडा आस्ट्रिक भाषा परिवार से संबंधित है। मेले एवं पर्व त्यौहार। झारखंड में दुमका जिले में हिजला मेला का आयोजन किया जाता है। हिजला मेला मयूराक्षी नदी के किनारे लगता है। हिजला मेला की शुरुआत अठारह सौ नब्बे ईस्वी में कैटर्स द्वारा किया गया था। श्रावणी मेला का आयोजन देवघर में किया जाता है।
आगे है इसके बाद कि गांधी मेला एवं रामरेखा धाम मेला का आयोजन सिमडेगा जिले में किया जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर हजारीबाग में नरसिंह स्थान में मेला लगता है। सूर्यकुंड मेला का आयोजन हजारीबाग जिले में किया जाता है। रथ यात्रा मेला का आयोजन रांची में किया जाता है। तुर्की मेला का आयोजन चाईबासा में किया जाता है। नौमी डोल मेला आयोजन रांची जिला में टाटी सिलवे स्थान पर किया जाता है। झारखंड में गुमला जिले में उर्स मेला का आयोजन किया जाता है। जतराही मेला का आयोजन चतरा में किया जाता है। गणतंत्र दिवस मेला का आयोजन गोड्डा में होता है। बुढ़ई मेला का आयोजन देवघर में होता है। चपरी मेला का आयोजन लातेहार में बरवाडीह के प्रखंड में किया जाता है। सरहुल मेला, देवथान मेला, रानी चुम्बा मेला, मुड़मा मेला का आयोजन रांची में होता है। बिंदु धाम मेला का आयोजन साहेबगंज जिला में होता है। झारखंड की जनजातियों का सबसे बड़ा पर्व सरहुल है। सरहुल पर, पर्व जो है वो चैत्र शुल्क शुक्ल की तृतीय में मनाया जाता है। सखुआ कुंज का उपयोग सरहुल त्यौहार में किया जाता है। कर्मा पर्व भादो शुक्ल पक्ष के एकादशी को मनाया जाता है। करम की डाली की पूजा कर्मा त्यौहार में की जाती है। फगुआ पर्व होली के समय झारखंडी रूप है। चांडी पर्व माघ की पूर्णिमा को मनाया जाता है। माघे पर्व माघ माह मनाया जाता है। देसावली बारह वर्षों में एक बार मनाया जाता है। जनी शिकार बारह वर्षों में एक बार मनाए जाने वाली महिलाओं का सामूहिक त्यौहार है। जनी शिकार त्यौहार में महिलाओं पुरुषों वेशभूषा धारण करके परंपरागत हथियार लेकर शिकार खेलने निकलती है। टूसू पर्व मकर संक्रांति को मनाया जाता है। टूसू पर्व सूर्य पूजा से संबंधित है। बहुरा पर्व भादो कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। बहुरा पर्व राउज बहरलक के नाम से जाना जाता है। मुंडा पर्व वैशाख माह की अक्षय तृतीया को मनाया जाता है। आगे है हिजला मेला दुमका में लगता है। बंदना पर्व कार्तिक अमावस के दिन मनाया जाता है। यह पशुओं को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। इस पर्व में गाए जाने वाला गानों को ओहीरा कहा जाता है। आगे है झारखंड के प्रमुख मेला। देखिए रथ मेला रांची, श्रावणी मेला वैद्यनाथ धाम, नरसिंह मेला हजारीबाग, नवमी डोल मेला टाटी सिलवे, माको मारो पहाड़ परशुराम आश्रय, हथियार हथिया पत्थर बोकारो, बिंदु धाम मेला साहेबगंज, देवथान मेला रांची, रामरेखा धाम सिमडेगा, चपरी मेला बरवाडीह, घघारी मेला लापुंग रांची, जायदा मेला चांडिल पहाड़ी, गांधी मेला सिमडेगा, मंडा मेला हजारीबाग, बुढ़ई मेला देवघर, बूढ़ा जतरा मेला बेंडो रांची, रानी चुंबा मेला रांची, उर्स मेला गुमला, सूर्यकुंड मेला हजारीबाग, हिजला मेला दुमका।
आगे है जनजातीय साहित्य। देखिए, जनजातीय साहित्य में सर्वाधिक प्रचलन लोक कथाओं का है। मुंडाओं की प्रसिद्ध कथा सोसो बोंगा बैलेट के रूप में गढ़ी गई है। संस्थाल की कहानियों के मुख्य पात्र जंगली पशु होते हैं। इंसाइक्लोपीडिया मुंडारिका मुंडारी भाषा एवं साहित्य का विश्वकोश माना जाता है। इंसाइक्लोपीडिया मुंडारिका के लेखक फादर हॉफमैन हैं। मुंडारी प्राइमर के लेखक जे सी व्हिटली हैं। मुंडारी ग्रामर के लेखक ए नाइट्रो नोट्रेट हैं। शरत चंद्र रॉय ने मुंडाज एंड their country नामक पुस्तक 1912 में लिखा है। डॉक्टर मन मसीह मुंडू में मुंडारी टूड को ठारी पुस्तक पर 2000 ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए। बाइबल का मुंडारी में अनुवाद ए नोट्रेट ने किया है। प्रीति बाला के लेखक बिद्दू बाबू हैं। संथाली भाषा पर लिखी गई प्रथम पुस्तक an introduction to the Santhal language है। An introduction to Santhal language के लेखक हैं जर्मिया फिलिप्स। आगे है Santhali English and English Santhali शब्दकोश के रचनाकार हैं डॉक्टर एंड्रू कैंपबेल। उन्नीस सौ सैंतालीस में देवनागरी लिपि में संथाली का प्रथम समाचार पत्र होड़ संवाद प्रकाशित हुआ। संथाली प्रवेशिका के लेखक डोमन साहू समीर हैं। ग्रामर ऑफ the कोल पुस्तक के लेखक हैं रेव ए नोट्रोट। हो दूर के लेखक हैं W G Archer. Introduction to the Kharia language नामक पुस्तक के लेखक हैं गगन चंद्र रॉय बनर्जी। द खड़ियाज के लेखक हैं शरद चंद्र रॉय। पचास गीतों की पुस्तक कुड़ुख डंडी के जो रचनाकार हैं वो है बिहारी लकड़ा। और बिहारी लकड़ा को 2005 में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया। बाइबल का कुड़ुख में अनुवाद रेव फड हॉर्न ने किया। An introduction to the Ho language के लेखक है फादर जॉन डीनी एस जे हैं। बाइबल का नागपुरी में अनुवाद पी इडसे इडनेस ने किया। बाइबल का हिंदी में अनुवाद फादर कामिल बुल्के ने किया। संस्कार एवं परंपरा। जनजातीय जीवन की आधारशिला उनकी परंपराएं हैं। आदिवासी प्रकृति पूजक होते हैं। जनजातियों में नामकरण, गोत्रबंधन, शादी ब्याह जैसे उत्सव प्रकृति से प्रेरित होते हैं। झारखंड का जनजातीय परिवार पितृसत्तात्मक होता है। जनजातीय परिवार में संतान पिता का गोत्र पाता है। जनजातीय परिवार में शादी होने के बाद लड़की पति के गोत्र अपनाती है। जनजातीय उप जनजाति उरांव जनजाति में परिवार के धन पर पुरुष का अधिकार होता है। हो जनजाति में किली आ, के आधार पर परिवार बनते हैं।
आगे है हड़िया सेवन जनजातियों में सर्वकालिक परंपरा है। संथाल जनजाति के दीक्षा संस्कार को चाचो छठियार के नाम से पुकारा जाता है। संथाल जनजाति के लोग जन्मजात शिशु का नाल तीर के नुकीले धारों से काटते हैं। संथाल जनजाति में प्रसव के पहले नौ माह के गर्भावस्था में स्वाद भक्षण कराया जाता है। संथाल जनजाति के जन्म के बाद पारू बुड्ढी का छठियारी मनाई जाती है। झारखंड की प्रायः सभी जनजातियों में सामाजिक संरचना में गोत्र व्यवस्था की उपस्थिति रहती है। मुंडा जनजाति में विवाह की बात चीरी ओरिकी द्वारा तय की जाती है। हो जनजाति में लड़के के माता पिता सुइया को लड़की के माता पिता के घर भेजकर शादी ठीक करते हैं। आगे है कि झारखंड की जनजातियों में धार्मिक विश्वास और आस्था का आधार बोंगा है। विवाह के पूर्व सगाई की रस्म बंजारा जनजाति में होती है। कोरवा जनजाति के लोग मृत्यु के पंद्रह दिन बाद कमान रस्म करते हैं। झारखंड की जनजातियों में मृत्यु के बाद शव को गाड़ने और जलाने की दोनों प्रथाएं दाह संस्कार कम होता है। मुंडा जनजाति में उम्बुल आदेर रस्म होता है। हो जनजाति की मृत्यु के बाद जगटोपा व सपसी रस्म होता है। आगे है विवाह पद्धति। झारखंड की जनजातियों में विवाह अपनी अपनी जातीय सीमाओं के अंदर होता है। झारखंड की जनजातियों में समान गोत्र में विवाह करना वर्जित है एवं यौन संबंधों पर सख्ती पाबंदी है। बहिर्गोत्रीय विवाह प्रथा का अनुपालन करने के कारण ये गोत्र विवाही नहीं करते। झारखंड की जनजातीय पूर्णतः बहिर्विवाही है। इस बहिर्विवाही का तात्पर्य है समान गोत्र में विवाह नहीं करना। झारखंड की जनजातियों में तलाक लेने की प्रथा पाई जाती है। मुंडा जनजाति में तलाक को साकमचारी कहा जाता है। क्रय विवाह में वधू को पाने के लिए वधू को माता पिता या रिश्तेदार का कुछ धन देना पड़ता है। संस्थानों में क्रय विवाह को सदाई बापला के नाम से जानते हैं। हो जनजाति में क्रय विवाह को आंधी कहा जाता है। खड़िया जनजाति में क्रय विवाह को असली विवाह के नाम से जानते हैं। आगे है इसके बाद की बिरहोर जनजाति के क्रय विवाह को सदर बापला कहते हैं। मुंडा जनजाति के क्रय विवाह को दिए जाने वाला कन्या शुल्क को कुरी गोनोंग कहा जाता है। सेवा विवाह को कन्या शुल्क न दे पाने की स्थिति में वर अपने होने वाले सास ससुर की सेवा करते हैं और बदले में उनकी बेटी से शादी का अधिकार पाता है। सेवा विवाह को संथाली लोग घरदी जमवाए बापला कहते हैं। सेवा विवाह को बिरहोर जनजाति की किरिंग जमाई बापला के नाम से जाना जाता है। हठ विवाह में लड़की अपने प्रेमी के घर जबरन आकर रहने लगती है। हठ विवाह का प्रचलन हो एवं बिरहोर जनजाति में ज़्यादा है। हो जनजाति के हठ विवाह को अनादर विवाह कहा जाता है। बिरहोर जनजाति के हठ विवाह को बोला बापला कहा जाता है।
हरण विवाह में लड़की का अपहरण कर शादी की जाती है। सौरिया पहाड़िया जनजाति में ज़्यादातर हरण विवाह होते हैं। विनिमय विवाह को गोलट विवाह भी कहा जाता है। बिरहोर जनजाति के विनिमय विवाह को गोलहर बापला कहा जाता है। संस्थाल जनजाति के लोग विनिमय विवाह को गोलाइटी बापला कहते हैं। सहपलायन विवाह को युवक युवती माता पिता की अनुमति के बिना भागकर विवाह कर लेते हैं। सहपलायन विवाह का प्रचलन मुंडा, खड़िया एवं बिरहोर जनजाति में ज़्यादा है। विधवा विवाह का प्रचलन संस्थाल, उरांव, मुंडा जनजाति में ज़्यादा है। संस्थाल जनजाति में विवाह को बापला कहा जाता है। किरिंग बापला, किरिंग जवाई, इतुती निबोरलक, टुनकी दिलीप बापला, घर दी जमाई और सांगा विवाह का प्रचलन संस्थाल जनजाति में है। आदि एवं ओपर तीपी विवाह को हो जनजाति में प्रचलित है। ईदीमी विवाह की एक अनोखी विधि है, इसका संबंध असुर से है। नाम नमन बापला, सदर बापला, उर्दा उर्दी बापला, बोलो बापला, लागा, हिरमू, सिंधुपुर, किरिंग जवाई, बेंगकड़ी तथा गोल्ट बिरहोर जनजाति में प्रचलित विवाह के प्रमुख पद्धति है। कंवर जनजाति में वधु मूल्य को सुखदाम कहा जाता है। मुंडा जनजाति में विवाह की बात चीरी ओरिकी नामक शगुन के द्वारा तय की जाती है। एक साइड है जनजाति, एक साइड है ब्याह विवाह का नाम। संस्थाल मुंडा हो उरांव खड़िया में क्रय विवाह होता है। प्रायः सभी जनजातियों में विनिमय विवाह होता है। संस्थाल उरांव मुंडा में विधवा विवाह होता है। संस्थाल उरांव मुंडा बिरहोर में सेवा विवाह होता है। बिरहोर और हो में हठ विवाह होता है। मुंडा खड़िया बिरहोर में सहपलायन विवाह होता है। उरांव मुंडा हो खड़िया बिरहोर सौरिया पहाड़िया में हरण विवाह होता है। आगे है कि विभिन्न जनजातियों में वधु मूल्यों के नाम। देखिए, संस्थाल हो करमाली सौरिया पहाड़िया माल पहाड़िया में वधु मूल्य का नाम है पोन, मुंडा में गोनोंग, सबर में पोटे, किसान और परहिया में डाली, बंजरा में हरजी और जो कवर है इनमें सुखदाम। तो दोस्तों, आज का जो ये वीडियो था यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।